है।
अधिकार, नैतिक अधिकार, मैं लौट रही हूँ, नैतिक अधिकार, अच्छा ठीक है, पूरी करिए, जल्दी करिए।
क्या नहीं, एक मिनट मैं अपनी बात पूरी कर लूं प्लीज प्लीज। धन्यवाद धन्यवाद। बस मैं इतना ही कहूंगा, Anurag Kashyap जो है ये 2014-15 से आलोचना कर रहे हैं। अंजना जी कोई कार्रवाई नहीं हुई। और मैं किसी का नाम अभी ले लूं, मैं ले सकता हूं 3-4 नाम जिन्होंने बहुत आलोचना करी है मोदी जी से, पूरी नफरत निकाली, कोई कार्रवाई नहीं हुई। लेकिन इसलिए नहीं ले रहा कि कोई कहेगा देखिए इनके खिलाफ भी कार्रवाई ना हो जाए, या कल को वो सही में कानून तोड़े तो कानून अपना काम करेगा, उनको हम बचाएंगे नहीं जैसे Congress पार्टी बचाती थी, इसीलिए उनका नाम नहीं ले रहा।
ठीक है, ठीक है। सुप्रिया जी, ये नैतिक अधिकार आपको तब होता ना जब आपकी पार्टी के नेता, आप जहां जहां सरकार में हैं, आप लोगों ने कलाकारों पर दबाव नहीं डाला होता।
लेकिन ऐसे तमाम नाम है।
नाना पटोले ने खुलकर कहा था कि आखिर क्यों नहीं अब अमिताभ बच्चन और ये, आप जबरदस्ती किसी से महंगाई पर ट्वीट कराएंगे कि तुमने उस वक्त किया था तो आज भी करो। जिसको जब जिस तरह से बोलना है वो बोलेगा, जांच बिठा देंगे, क्योंकि आप लोगों को लगा कि ये सरकार के पक्ष में बोल रहे हैं, इनको डायरेक्शंस पीएमओ से आए।
नहीं, डायरेक्शंस पीएमओ से आए या नहीं आए मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं इतना तो जरूर सोचती हूँ एक स्वतंत्र नागरिक की तरह कि जब पेट्रोल 50 पर था तो साइकिल खरीदने की जो लोग बात करते थे 100 पर होने पे चू नहीं कर पाते हैं। खैर, उससे मुझे कोई उनके बोलने या ना बोलने से दिक्कत नहीं, वो तो आम जनता की कमर तोड़ ही रहे, वो सबको दिख रहा है। मेरा असल में ये मानना है कि इस सरकार में आप आम कैसे खाते हैं, चूस कर या काट कर, टॉनिक लेते हैं क्या, ऐसे सवाल पसंद किए जाते हैं। थोड़े कड़े सवाल करिएगा तो आपको मैनेज करने के लिए ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की रिपोर्ट आ जाती है, आपको मैनेज करने के लिए IT, CBI और ईडी आ जाते हैं। और मैं तो बार बार कहती हूँ उनको भाजपा का ही पार्ट बना लीजिए, जबरदस्ती का आडंबर है, वो अलग से एजेंसीज है। दिक्कत असल में ये हो गई है ना अंजना जी कि मुद्दों की बात नहीं होगी। अगर मुद्दों की बात होगी तो सवाल पूछा जाएगा। बीएस येदियुरप्पा, रेड्डी ब्रदर्स, हेमंत बिस्व शर्मा, मुकुल रॉय, मतलब नाम ही पे नाम गिनती जाऊं मैं, पीयूष गोयल, रघुबर दास, स्मृति ईरानी, कितने ही लोगों के खिलाफ एजेंसीज में मुकदमे दर्ज थे। आपने कोई कार्रवाई सुनी है? कार्रवाई नहीं सुनी जाएगी। लेकिन किसानों के खिलाफ, मजदूरों के खिलाफ, स्टूडेंट्स के खिलाफ, एक्टिविस्ट के खिलाफ मुकदमे होंगे।
मैं उत्तर देना चाहता हूं।
प्रशांत कनौजिया और पवन जायसवाल जैसे बच्चे अगर दिखाते हैं मिर्जापुर में नमक रोटी खाई जाएगी, नमक रोटी पर मुकदमा हो जाएगा।
आ रही हूँ,
मुसहर घास खा रहे हैं वाराणसी पर, यूएपीए लग जाएगा। देवरिया में एक छोटी बच्ची की मां एडमिट है कोरोना काल में, वो पोछा लगवाया जा रहा है उससे, उस दिखाने वाले पत्रकार के खिलाफ देशद्रोह का मामला दर्ज हो जाएगा।
अरे क्या बोल रही है अंजना जी, आप टोकती भी नहीं है। ये आज की चर्चा का विषय है, मैं ऐसे 150 और बता दूंगा इनको भी जब कार्रवाई करें।
आ रही हूँ, आ रही हूँ, आ रही हूँ, रुक जाए, पूरा करने दीजिए।
देशद्रोह, ये आज की चर्चा का विषय है, ये आज की चर्चा का विषय है। जो लोग सरकार के खिलाफ बोलेंगे उनको मुकदमे झेलने पड़ेंगे।
अरे चलिए, अच्छा
और एक बात 10 सेकंड में जरूर कहना चाहती हूं, जर्सी गाय, हाइब्रिड बछड़ा, 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड कहने वाले प्रधानमंत्री, भाषा की मर्यादा वो और उनके लोग जरा कम ही समझाएं तो ये मर्यादित होगा।
Gaurav Bhatia,
आज की चर्चा का विषय यही है, कैसे इस देश में आतंक और भय का माहौल खड़ा किया हुआ है।
चलिए अब मैं उत्तर दे दूं। हाँ देखिए, सबसे पहले आप बीच में ना बोले, देखिए फिर बौखला जाती हैं, फिर बौखला जाती हैं, इनकी आदत है। इनको आप अगर 40 मिनट भी दे देंगी ना अंजना जी, ये फिर बौखला के बोलने लगेंगी। इनको ये भी नहीं यकीन है कि जो मैंने बोला ठीक बोला या नहीं बोला। अरे अपनी बारी में बोलिएगा भाई।
घबराओ मत, बोलो भाई, आप बोलो।
हाँ देखिए,
तोतलाती तो नहीं हो? <laughs> तोतलाती तो नहीं हो, चलो बोलो,
ठीक, देखिए कोई नहीं पूछता कि Congress के लीडरान बिस्किट खाते हैं, च्यू करते हैं, उछल के खाते हैं, बैठ के खाते हैं, हम नहीं पूछते।
बोलिए बोलिए, आप बोलिए।
इसलिए आपको ये सब पता होगा, हमें इससे कोई लेना देना नहीं। लेकिन इस पे उत्तर जरूर दीजिएगा। और गधे के सर से सींग जैसे गायब हो जाते हैं, वैसे Congress पार्टी के नेता गायब हो जाते हैं।
चूस कर खाते हैं, काट के खाते हैं हम।
सोनू सूद पे एक IT department की रेड हुई यूपीए के समय में, प्रियंका चोपड़ा, कटरीना कैफ, माधुरी दीक्षित, रानी मुखर्जी, ये क्यों हुई थी, इस पे उत्तर देंगी। दूसरी बात, सपा पे भी मैं उत्तर देना चाहता हूं। इनको ये भी नहीं पता प्रवक्ता महोदय को कि मुलायम सिंह यादव जी को भी प्रताड़ित किया सीबीआई ने, यूपीए के ही समय में किया, और वो मुकदमा बंद कब हुआ? जब सीबीआई ने निष्पक्ष जांच करी मई 2019 में। दूसरी बात, हम कार्रवाई करते हैं तो हम बदनाम हो जाते हैं। वहां पे लोक आयुक्त ने 2014 में रिपोर्ट दी कि मायावती ने पत्थर और स्मारक में घोटाला किया।
आ रही हूं अनुराग जी,
3 साल तक इन्होंने कोई कार्रवाई नहीं करी। और कौन थे लोकायुक्त? Justice N K Mehrotra. तो ये कार्रवाई ना करे तो भी ये अच्छे हैं, हम कार्रवाई कर ले तो हम बुरे हैं। और चुनौती देता हूं दोनों को, एक फैसला न्यायालय का दिखाइए कि पॉलिटिकल वेंडेटा की वजह से केस चला। राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा गांधी के पति रॉबर्ट वाड्रा पे, हुडा जी पे, पी चिदम्बरम, कार्ति चिदम्बरम, और क्वॉश हो गया एक बार। और सीबीआई ईडी का दुरुपयोग सबसे ज्यादा अगर किसी ने किया है तो वो Congress की सरकारों ने किया है। और सुप्रीम कोर्ट का बड़ा थप्पड़ इनके गाल पे बराबर लगता रहता था। ये सब हम लोग अखबारों में पढ़ते हैं।
ठीक है ठीक है। अनुराग जी इसका पहले जवाब देंगे, उसके बाद मैं आ रही हूँ। और इस बीच आपको बता दें कि